दोस्तों क्या आपने कभी सुना या फिर सोचा है कि दुनिया में ऐसे भी railway track भी हैं जिसमें सफर करना खतरे से खाली नहीं है यानि अगर आप इन railway track में सफर करते हैं तो शायद आपको अपनी जान से हाथ धोना पड़ सकता है दोस्तों नमस्कार Only TV इंडिया पर आपका स्वागत है आज हम फिर उपस्थित हुए हैं एक और इंट्रेस्टिंग वीडियो के साथ अब आपके दिमाग में ये सवाल उठ रहा होगा कि क्या सच में ऐसे railway track हो सकते हैं जिनसे हमारी जान को खतरा हो सकता है तो जी हाँ दुनिया में आज भी ऐसे railway track है जिनके बारे में सुनकर आपके रॉंक्टे खड़े हो जाएंगे तो चलिए आगे बढ़ते हैं आज हम आपको दुनिया के ऐसे साथ railway track के बारे में बताने जा रहे हैं जिन्हें world के most dangerous railway track में से माना जाता है इन में से कुछ ऐसे railway track हैं जिसमें आप भूल कर भी कभी सफर नहीं करना चाहेंगे और कुछ तो ऐसे हैं जिनको बनाने में ज्यादातर workers ने अपनी जान गवा दी थी तो चलिए आपको बताते हैं नाम आता है make long market railway track ये railway track इतना famous है कि दूर दूर से परेटक इसे देखने आते हैं ये market track Thailand के Bangkok में बना हुआ है वैसे तो ये railway track और railway track के ही जैसा बना हुआ है लेकिन ये train का एक ऐसा route है जहां बाजार के बीचो बीच से train होकर गुजरती है इस बाजार को folding umbrella market के नाम से जाना जाता है ये Thailand की सबसे बड़ी सबजी मंडी है इस railway track के अगल बगल में सबजियों की दुकाने लगाई जाती हैं बहुत से लोग तो rail की पटरी पर ही दुकान लगाते हैं जैसे ही train के गुजरने का समय होने लगता है दुकानदार अपनी दुकानों के परदे फोल्ड कर लेते हैं और फिर train के गुजरते ही वापस अपनी दुकानों को वैसे ही लगा लेते हैं जैसे पहले दुकाने लगी होई थी और पहले की तरह दुकानों में खरीदारी शुर हमेशा जान का खत्रा बना रहता है तो अब आप जान ही गए होंगे कि ये railway track कितना खतरनाक है तो चलिए नमबर दो railway track पर चलते हैं जिसका नाम है train to cloud आपने सपने में तो एक ऐसी train जरूर देखी होगी जो बादलों को चीरते हुए निकल रही हो लेकिन हकीकत में कहा जाए कि आपने ऐसी train देखी है तो आपका जवाब नहीं होगा तो आज हम हकीकत में आपको ऐसे ही train के बारे में बताएंगे इस train का सफर जितना रोमांचक है उतना ही खतरनाक भी है ये train अरजेंटीना एंडीस माउंटेन के रेलवे ट्रैक से होकर गुजरती है आपकी जानकारी के लिए हम बता दे कि यह दुनिया का सबसे उचा रेलवे ट्रैक माना जाता है इस रेलवे ट्रैक का निर्माण सन 1920 में अमेरिका के इंजीनियर रिचर्ड फोंटेन मरे के द्वारा किया गया था और इसको बनाने में 27 सालों का समय लगा था इस रेलवे ट्रैक को जमीन से करीब 4,225 मीटर की उंचाई पर बनाया गया है ये ट्रैक उत्तर पश्चिमी अर्जेंटीना को चिल्ली देश से जोडता है जब इस रेलवे ट्रैक से ट्रेन गुजराती है तो मानो ऐसा लगता है यह बादलों को चीरते हुए निकल रही हो इसलिए इसे लोग ट्रेन टूथ क्लाउड के नाम से जानते हैं ये ट्रेन लगभग 21 सुरंग और 29 पूलों से होकर गुजरती है लेकिन सुनने में ये जितनी आकरशित लग रही है ये उतनी ही खतरनाक भी है इसका अंदाजा आप इसकी उंचाई से लगा सकते हैं इसलिए इतनी उचाई के कारण यहां का रेलवे विभाग रोज इसकी जांच करता है अब बात करते हैं नंबर 3 के बारे में आसो मिनामी रेलवे ट्रैक जापान या दुनिया का सबसे खतरनाक रेलवे ट्रैक माना जाता है यह जापान का एक ऐसा ट्रेन रूट है जिसका कुछ भाग लोहे के पतले पुल से होकर गुजरता है जो दोनों तरफ से खुला हुआ है इसलिए ट्रेन चलाने वाले ड्राइवर को बड़ी ही सावधानी से ट्रेन चलानी पड़ती है क्योंकि ड्राइवर का एक गलत कदम ट्रेन को पट्री से सीधा नीचे गिरा सकता है यहां से गुजरते हुए आपको घने जंगल और गहरी घाटिया नजर आएंगे जो उपर से देखने में बहुत डरावनी लगती है यह खत्रा सिर्फ इतना ही नहीं है आगे जाकर यह ट्रेन ऐसे मार्ग से गुजरती है जहां ज्वाला मुखियों की भरमार है यहां रेलवे को भी पता नहीं होता कि कब क्या हो जाए इस रेलवे ट्रेक से गुजरते समय आपको ज्वाला मुखिय से तबाह पेड़ भी दिखाई देंगे यह रेलवे ट्रेक यात्रियों के लिए बेहद खतरनाक है क्योंकि यहां ज्वाला मुखिय का लावा हमेशा दहकता रहता है जिससे विस्फोर्ट कभी भी हो सकता है विस्फोर्ट होने के कारण यहां की यात्रियों को बचाना मानो नाममकिन है जिस वजह से यात्रियों की जान पर खतरा बना रहता है अब बात आती है नमबर 4 रेलवे ट्रैक की डेथ रेलवे ट्रैक थाइलेंड इस रेलवे ट्रैक के नाम को सुनकर आपके दिमाग में सवाल उठेगा कि इस railway track का नाम Death railway track क्यों है तो चलिए हम आपको इसका कारण बताते हैं ये railway track Thailand में बना हुआ है इसकी टोटल लंबाई लगभग 415 किलो मीटर है Death railway track Thailand शहर Bangkok को बर्मा के शहर रंगून से जोडता है ये railway track इतना खतरनाक है कि इस railway track को सन 1947 में बंद करवा दिया गया था इसका कारण जानकर किसी के भी रोंग्टे खड़े हो जाएंगे क्योंकि इस railway track को क्वाई नदी के उपर बनवाया गया था जिसमें 90,000 से भी ज्यादा लोगों ने अपनी जान गवां दी थी इसी लिए इस railway track को death railway track कहा जाता है इस दुरगटना के बाद इसको 10 साल के लिए इसे बंद कर दिया गया था लेकिन उसके बाद सन 1957 में फिर इसे खोल दिया गया यहां रात के समय सफर करने वाले यात्रियों को पढ़़पढ करती हुई हवा ट्रेन की आवाज और बेहद डरा देने वाली उंचाई लोगों का दिल दहला देती है यहां सफर करना हर किसी के बस की बात नहीं दोस्तों अभी तक आपने दुनिया के खतरनाक railway track के बारे में जाना यह railway track तमिल नाडू के रामेश्वरम में बना हुआ है यह पंबन द्वीप को रामेश्वरम से जोडता है इसलिए इसे पंबन ब्रिज के नाम से भी जाना जाता है सौ सालों से भी पुराना यह ब्रिज जिसकी टोटल लंबाई 2.2 किलोमीटर है इस ब्रिज का निर्मान सन 1911 में शुरू किया गया था और यह ब्रिज 24 फरवरी सन 1915 में बन कर तैयार हो चुका था इस ब्रिज पर सफर करने के दौरान आप विशाल काय लहरों को देख सकते हैं जो बेहद ही रोमांचक होता है इस ब्रिज से जाने वाली ट्रेन से समुद्र की लहरें ट्रेन से टकरा कर वापस आती हैं यह सब नजारा देखकर यात्रियों की सांस मानू थम जाती है इस ट्रेन में कमजोर दिल वाले सफर नहीं कर सकते इस ट्रेन का सफर भले ही रोमांचक होता है लेकिन उतना ही खतरनाक भी होता है इंडोनेशिया में चलने वाली यह सबसे हाई स्पीड ट्रेन इतनी हाई स्पीड में चलती है जिसका अंदाजा आप नहीं लगा सकते यह ट्रेन लगभग 350 किलो मीटर प्रती घंटा की रफतार से चलती है इसे इंडोनेशिया की सबसे हाई स्पीड ट्रेन माना जाता है यह ट्रेन आपको रोलर कोस्टर राइट देने के लिए काफी है यह रेलवे ट्रैक जकारता को बांडूंग शहर से जोडता है जाक करता से बांडूंग तक का सफर इस ट्रेन से लगभग 3 घंटे का है यह 3 घंटे इस ट्रेन में आपके लिए बेहत खतरनाक हो सकते हैं क्योंकि इस रेलवे ट्रैक से ट्रेन जब गुजराती है तो शुरू शुरू में तो आपको बेहत ही सुन्दर द्रिश्य देखने को मिलेंगे लेकिन जैसे जैसे ट्रेन आगे बढ़ेगी यह घंटे जंगल और घाटियों में से गुजरेगी और आपको बेहत खतरनाक मंजर देखने को मिलेंगे यह मंजर इतने खतरनाक होते हैं जिसे देखकर आपकी रूह काँ पुठेगी नमबर साथ डेविल्स नोज इकवाडोर रेलवे ट्रेक दक्षिन अमेरिका यह दुनिया के सबसे डरावनी ट्रेन मानी जाती है नोज ओन ओफ देविल समुद्र तल से 9000 फीट की उंचाई पर स्थित है यह रेलवे ट्रेक इतना पतला है जिसे देखकर आप हैरान हो इसलिए इसे डेविल्स नोज के नाम से जाना जाता है जब इस रेलवे ट्रेक से ट्रेन गुजरती है तो वह पहाड के गोल गोल चक्कर लगाती है इस ट्रेन के एक तरफ पहाड है तो दूसरी तरफ खाई है इस ट्रेन में सफर करना आपके लिए मौत को दावत देने के बराबर है क्योंकि जब यह ट्रेन चलती है तो आपको एक तरफ गहरी खाई देखने को मिलती है जिसे देखकर आपकी सांसे थम जाएगी यह ट्रेन आपके लिए बेहद एडवेंचरस भी हो सकती और खतरनाक भी एडवेंचर के शौकीन लोग इस ट्रेन में सफर कर सकते हैं तो दोस्तों यह थे दुनिया के साथ सबसे खतरनाक रेलवे ट्रेक अगर आप एडवेंचर के बेहद शौकीन है और आपका दिल बहुत मजबूत है तो आप इन रेलवे ट्रेक्स की ट्रेन पर सफर जरूर करें और कमेंट में बताईए इन में से आपको सबसे ज्यादा चलिए जल्द ही मिलते हैं ऐसे ही एक इंटरस्टिंग वीडियो के साथ